ये वो भक्त हैं जो हर युग में धर्म को, आस्था को और आस्था के हर प्रतीक को जीवित रखते हैं कि जो सनातन धर्म को चुनौती देते हैं, लाला की आवाज, भक्तों की आवाज उन तक पहुँचे इस दिव्य दर्शन के माध्यम से हम सब पुना कहते हैं, क्रिश्न कनहिया लाल की जब तक एक एक भक्त इस पुन्य धर्ती पर जीवित है, तब तक कोई ऐसा नहीं जो धर्म को चुनौती दे ये भी सत्य है कि आज कुछ ऐसे लोग हैं, जो हमारे सनातन धर्म को चुनौती देते हैं, कि नेस्तो नाबूद कर देंगे, आज अगर यहां का वो नजारा देखते, तो उन्हें समझ आता कि प्रभु जो कहते हैं, संभवामी युगे युगे, ये वो भक्त हैं, जो हर य आध्यम से, परिवारों को एक छट के नीचे एकत्रित करके, धर्म के जागरन और सन्रक्षन के लिए जो आपने काम किया, उसके लिए पुना आपके प्रति आभार व्यक्त करती हूं, जन्माष्ठमी की शुब कामनाएं देते हुए इतना ही कहती हूं, कि हर मा की इच्छा होती है, कि लाला उसके घर आए, लेकिन हर मा को जब ये पता चलता है कि युद्ध की भूमी पर धर्म के सन्रक्षन के लिए लाला की जरूरत है, तो मा कितना अपने तेज से, अपने बालक को या बालिका को प्रुचाहित करती है, आज प्रभू से हर मा के लिए, मैं वही बल, वही संबल, वही धैर्य मांगती हूं, बालक हो या बालिका भारत के नव निर्मान में, युद्ध की भूमिका में नहीं, बलकि शान्ती की भूमिका में आस्था के पत पर चलते हुए, मा भारती की वो सेवा कर पाए, ऐसे हर परिवार के हर बालक और बालिका के लिए प्रभु से आशिरवाद मांगती हूँ पुना आप सब का भी नंदन करते हूए अपनी वानी को विराम देती हूँ फिर से सबसे आग्रह है कि जो सनातन धर्म को चुनोती देते हैं लाला की आवाज भक्तों की आवाज उन तक पहुँचे और उनको पता चले कि हम सब एकत्रित हुए है इस दिव्य दर्शन के माध्यम से हम सब पुना कहते है कृष्ण कनहिया लाल की वहाँ तक नहीं गई आवाज भाई पुना सबसे आग्रह है कि जिन लोगों ने सनातन धर्म को चुनोती दी है उनके कानों तक हमारे स्वर पहुँचे कि जब तक एक एक भक्त इस पुन्य धर्ती पर जीवित है तब तक कोई ऐसा नहीं जो धर्म को चुनोती दे कोई ऐसा नहीं जो आस्था को चुनोती दे आप सब से पुना अग्रह की जोर से बोलें कृष्ण कनहिया लाल की